प्रभाश कुमार और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ UPSC Mathematics Optional फिर से एक नया कोर्स स्टार्ट करने वाले हम लोग जिसका नाम है पार्शिल डिफेरेंचियल एक्वेशन शॉर्ट में हम लोग क्या बोलते हैं इसको PDE's बोलते हैं UPSC के द्वारा पहला है family of surfaces in three dimensions formulation of PDE's solution of quasi-linear PDE's of the first order Cauchy's method of characteristics linear PDE's of second order with constant coefficients canonical form equation of vibrating string heat equation Laplace equation मजदार है, आसान है, हलका है, जॉली है, tension लेने की बिल्कुल भी बात नहीं है आपने differential equation सीखा है, ordinary differential equation जब आपने सीख लिया है तो इसको सीखने में कोई भी गम नहीं कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी problem नहीं है Laplace already हम लोग सीख चुके हैं, तो Laplace का application लगेगा यहाँ पर Laplace mention नहीं था, notice किये तूं, calculus के syllabus में Laplace mention नहीं था लेकिन फिर भी पढ़ना पड़ा, क्यों? क्योंकि जब तक Laplace नहीं पढ़ोगे तो इसको कैसे solve करोगे तो इसलिए कुछ-कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जो syllabus में mention नहीं रहती, hidden रहती, छुपा हुआ रहता है इसमें भी बहुत सारा चीज छुपा हुआ है, आपको तो दिख रहा है है, लेकिन पढ़ेंगे हम लोग काफी गहराई में इतना में पढ़ेंगे कि question बनने चाहिए, क्या है aim हमारा, question बनने चाहिए कैसे भी पढ़ो, जितना भी पढ़ो, जैसे भी पढ़ो, जहां से भी पढ़ो, question बनने चाहिए कहीं से भी पढ़ रहो, question नहीं बन रहे, तो फाइदा नहीं है पढ़ने का, छोड़ दो पढ़ाई फिर, तुम कितना भी ज्यानी हो जा रहे हो, question नहीं तुमसे बन रहा, छोड़ दो पढ़ाई, छो पढ़ाई छोड़ कर कुछ और करो, question important है, इसलिए हमेशा target ले करके चलन है, कि हम पढ़ रहे हैं, मेरे ये पढ़ाई से question बनेगा, तब ही हम पढ़ेंगे, इससे पढ़ने से हमको question नहीं बनेगा, नहीं पढ़ेंगे हम, क्यों पढ़ेंगे हैं, क्यों समय बरवाद करेंगे हम अपना, इसलिए question बनने important है, समझ मैं हा, तो इसके लिए कितने copy बन नहीं, ready हो जाएगा class notes, तो उसी को revise करना, questions को practice करना, guarantee, guarantee, सब questions बनेगे, चुटकियों में बनेगे, काफी मजा भी आएगा, maths अगर आपने लिया है, तो जाहर सी बात है, interest के साथ लिया होगा, अगर अभी भी आपको interest नहीं लग रहा, तो please, दया करके प्रभू, maths छोड़ दीजिए, जिंदकी बर्बाद हो जाएगी नहीं तो, क्योंकि maths पढ़ने के लिए, जिगरा होना चाहिए, या बोडी होनी चाहिए, क्योंकि आपको बहुत practice करना पड़ेगा, बहुत ही regularly practice करना पड़ेगा, patience होना चाहिए, जिगर होना चाहिए, बहुत कुछ चाहिए, maths पढ़ना सामबाद नहीं है, बच्चों का खेल नहीं है, अगर आपने maths लिया है, I am proud of you, I am really proud of you, that you have taken maths, तो partial differential equations हम लोग स्टार्ट करेंगे बहुत ही जल्द, मिलते हैं आप से पहले lecture में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रही है, बाबाई